Hello everyone, how are you all? I hope सब अच्छे ही होंगे। Today we are going to cover next important topic of computer communication, यानी कि कंप्यूटर में कम्युनिकेशन किसके थ्रू होता है। ठीक है, तो कंप्यूटर में कम्युनिकेशन होता है internet के थ्रू। अब internet है क्या? internet क्या है? एक लार्जेस्ट कंप्यूटर नेटवर्क है वर्ल्ड के अंदर, जिसके अंदर millions of computer, private, public और गवर्नमेंट नेटवर्क्स आपस में क्या होते हैं, इंटरकनेक्ट होते हैं, जुड़े हुए होते हैं। किस लिए? फॉर शेयरिंग इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए बहुत सारे नेटवर्क या कंप्यूटर सिस्टम आपस में क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं, लिंक्ड टुगेदर। अब आता है internet. internet बना है टू वर्ड्स से। वो टू वर्ड्स कौन कौन से हैं? फर्स्ट है हमारे पास इंटरकनेक्शन, ठीक है, सेकंड है हमारे पास network. The internet is the largest computer in the world connecting millions of computer. A network is a group of two or more computer system linked together. ठीक है, कंप्यूटर हमारे पास कहाँ से आया, किसने डेवलप किया था? इसको डेवलप किया था 1969 में अर्पानेट ने, A R P A N E T, ARPANET. ठीक है, अब डेली लाइफ में यूज क्या होता है internet का? मूवी देखते हैं हम लोग, for watching movie, playing games, e commerce, transport facility, shopping just one click, shopping के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए, कम्युनिकेशन, फास्ट कम्युनिकेशन चैनल के लिए हम अपने मैसेज या मेल करते हैं, ईमेल करते हैं अपने फ्रेंड सर्कल के पास, तो वो क्या है? Use of internet, benefit of internet. Next आता है world wide web. World wide web को किसने इन्वेंट किया था? टिम बर्नर्स ली ने किया था। टिम बर्नर ली कब किया था? 1989 में। ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू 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 इस इंफॉर्मेशन को स्टोर करना, ठीक है। किसकी फॉर्म में? वेब पेजेज के फॉर्म में। All information are stored in hyper text या इन वेब पेजेज। किसकी हेल्प से हम वेब वेब पेजेज को देखते हैं? वेब ब्राउजर की हेल्प से हम वेब पेजेज को डिस्प्ले करते हैं। Web pages are displayed with the help of web browsers, ठीक है। अब आता है हमारे पास वर्ल्ड वाइड वेब किस किस पे बेस्ड है, इसमें कौन कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ होती हैं। इसमें होती है हमारे पास एच टी एम एल, ठीक है, एच टी टी पी और web servers and web browser, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा। एच टी एम एल में हमारे पास क्या होती है, इसकी full form hyper text markup language. H T T P क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है। वर्ल्ड वाइड वेब, अब ये देखिए वर्ल्ड वाइड वेब पॉपुलर क्यों है? इजी टू यूज। एक तो हम क्या कर सकते हैं, इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, क्रिएट कर सकते हैं अपने information, create user information and share through लोगों के साथ, share to people through net. Net के थ्रू हम अपने इंफॉर्मेशन को लोगों के पास पहुंचा सकते हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारे प्रोटोकॉल आते हैं, बहुत सारी टर्म यूज होती हैं जो फॉलो करता है वर्ल्ड वाइड वेब। वो कौन कौन सी हैं? C G I, common gateway interface. H T T P मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। MIME, multipurpose internet mail extension, ठीक है। एक ये यूज करता है U R L. U R L क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। फिर आता है हमारे पास एस एस एल। ये किस लिए यूज होता है? सिक्योर सॉकेट लेयर, यानी कि सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए। आई होप क्लियर हो गया होगा कि वर्ल्ड वाइड वेब किसने दिया, क्यों दिया और कब आया, ठीक है। ये देखिए, World Wide Web is a virtual network of website connected by hyperlinks या web pages stored on servers on the internet, ठीक है। और क्या है हमारे पास? वर्ल्ड वाइड वेब क्या है? एक पार्ट है किसका? Part of internet.
नेक्स्ट आता है हमारे पास वेब ब्राउज़र। वेब ब्राउज़र क्या है? एक टूल है जिसके थ्रू हम वर्ल्ड वाइड वेब को क्या कर सकते हैं, एसेस कर सकते हैं। ठीक है, इसका मेन वर्क होता क्या है? डिस्प्ले द वेब पेजेज, यानी कि जो वेब पेजेज क्रिएट किए थे यूजर्स ने उनको शो करना। ठीक है, आई होप क्लियर हो गया होगा कि वेब ब्राउज़र होता क्या है। ठीक है, ये देखिए, ये web browser is a tool that uses to access world wide web. Main job of web browser is to display the web pages. Web browser के एग्जाम्पल क्या क्या है हमारे पास? जैसे क्रोम है, क्रोम क्या है? एक वेब ब्राउज़र है। Mozilla Firefox, UC browser, Opera, all are are all these are the web browsers. Next आता है हमारे पास ईमेल। ईमेल क्या होता है हमारे पास? इंट्रोडक्शन टू ईमेल, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मेल। इलेक्ट्रॉनिक मेल, इसका काम क्या होता है? मैसेज को सेंड और रिसीव करना थ्रू internet. ठीक है, जैसे हम कोई भी लेटर लिखते हैं, भेजते हैं, तो एक मेल, एक नेट के थ्रू मेल को, मैसेज को, ऑडियो वीडियो जो भी है, कोई भी टेक्स्ट है, कोई इमेज है, उसको सेंड करना थ्रू नेट, यानी कि थ्रू internet. अब इसके लिए हमें रिक्वायरमेंट क्या-क्या होती है वो देखिए। एक तो मेल को रिसीव करने के लिए हमें क्या चाहिए? एक ईमेल अकाउंट चाहिए। दूसरा ईमेल एड्रेस चाहिए। जिस बंदे के पास हमें मेल को सेंड करना है हमें उसकी क्या चाहिए? मेल आईडी चाहिए। ठीक है, मेल आईडी और उसका मेल आईडी के लिए क्या चाहिए? पहले हमें अपना अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा मेल आईडी के लिए। ठीक है, जैसे जीमेल, बहुत सारी ई मैसेज हैं, बहुत सारी ईमेल हैं, जैसे हम कह सक-, कह सकते हैं जीमेल, याहू मेल, ठीक है, हॉटमेल, रेडिफ मेल, ये सारी क्या हैं हमारे पास? ईमेल हैं। इसके लिए हमें चाहिए यूज़र की आईडी और अकाउंट जिस पे से हमें सेंड करना है एड्रेस को। ठीक है, ये देखिए, एक आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन दी है यहाँ पे, न्यू मैसेज, यानी कि यहाँ पे हमें क्या करना है, जिसके पास मेल सेंड करनी है, मैसेज भेजना है, ऑडियो या वीडियो जो भी सेंड करनी है, उसका यहाँ पे क्या करना चाहिए, हमें लिखना है यहाँ पे एड्रेस, ईमेल, जीमेल एड्रेस, जो भी उसका एड्रेस है, जैसे K dot at the rate Gmail dot com, ठीक है। और C C is the carbon copy, B C C is the blind carbon copy, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या करना है, अगर हमें एक से ज़्यादा के पास एक ही टाइम पे मेल भेजना है तो उनके हम एड्रेस यहाँ पे लिख सकते हैं, मेल एड्रेस। सब्जेक्ट के अंदर हमें सब्जेक्ट किस बारे में हम उस मेल को भेज रहे हैं उसका एक ओवरव्यू कह सकते हैं, या फिर हमें जैसे लेटर लिखना है किसी शॉपिंग के लिए या किसी की कंप्लेन लिखनी है किसी इशू के थ्रू, तो वहाँ पे उस सब्जेक्ट की हेडिंग डाल सकते हैं यहाँ पे हम, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ से हम जो फाइल या लेटर हमें अटैच करना है उसको हम अटैच कर सकते हैं। प्लस से क्या है, कई बार हमारे पास दो, तीन या चार फाइल इकट्ठी होती हैं तो यहाँ से हम दूसरी फाइल को अटैच कर सकते हैं, ठीक है। सेंड पे क्लिक करते ही क्या हो जाता है, हमारे पास मैसेज सेंड हो जाता है। जैसे ही मैसेज को सेंड किया किसी के पास तो रिसीवर क्या करेगा, अपने इनबॉक्स को, जीमेल के इनबॉक्स को ओपन करेगा। उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं ये देखिए, कंपोज बटन होता है, उसके बाद ये एड्रेस होता है, ये क्या होता है, ईमेल का सब्जेक्ट होता है और ये डेट होती है। इस फॉर्म में आता है हमारे पास एक जीमेल का फॉर्मेट होता है, ठीक है। मेनू ऑप्शन में ये चीज़ें आ जाती हैं जो ये हैं, और ईमेल सेंडर में जो जिसने भेजा है उसका यहाँ पे एड्रेस शो हो जाता है। यहाँ पे किस बारे में जो आया है, जो हमने सब्जेक्ट डालना बताया था वो सब्जेक्ट शो हो जाता है, और यहाँ पे लास्ट में डेट ये कि किस डेट को आया था। I hope ये सब क्लियर हो गया होगा। फिर इसी के अंदर हमारे पास आता है एक मैसेज पेन। मैसेज पेन क्या क्या होता है, जब भी हम या आप लोग ईमेल सेलेक्ट करते हो इनबॉक्स के अंदर तो मैसेज पेन के अंदर ओपन होगा, ठीक है। इससे हम अपने मैसेज को रीड कर सकते हैं, या हम जहाँ से रिसीवर रिसीव किया है हमने, जिसने सेंड किया है उसको हम क्या कर सकते हैं, रिस्पॉन्ड कर सकते हैं कि हमने मैसेज रीड कर लिया है या उसने कुछ क्वेश्चनिंग पूछा है उसका हम आंसर दे सकते हैं। ईमेल यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मेल किसका पार्ट है, टीसीपी आईपी का, टीसीपी आईपी, ठीक है। इससे हम मैसेज को क्या करते हैं, सेंड करते हैं। सेंडिंग के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ करते हैं, S M T P, simple mail transfer protocol. दूसरा मैं काम होता है इसका रिसीविंग। रिसीविंग के लिए दूसरा प्रोटोकॉल यूज होता है, वो कौन सा होता है, P O P, P O P three ठीक है? I hope mail email clear हो गया होगा सबको। आज के सेशन के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।